तो देखिए, ये जो विरोधाभास है, समन्वय जो है इसका, वो श्री महाराज जी ने क्या बताया है वो मैं आपको बताती हूँ। बस अब आप लोग फटाफट समझ लेंगे। यानी शास्त्रों में दोनों विरोधी बातें लिखी हैं तो इसका मतलब दोनों बातें ठीक हैं, क्योंकि अगर एक बात हम शास्त्र वेद की स्वीकार कर लें और दूसरी न माने तो ये उस शास्त्र का अपमान है, क्योंकि वेद शास्त्र कोई गलत बात तो बोलेंगे नहीं। भगवान करता है ये भी लिखा है, जीव करता है ये भी लिखा है, तो हम एक बात मान लें और दूसरी बात न माने तो ये तो उसका अपमान हो गया। हाँ, तो दोनों बातें कैसे ठीक हैं अब समझिए। देखिए, दो प्रकार के कर्ता होते हैं। एक होता है प्रवर्तक कर्ता और एक होता है प्रवर्तित कर्ता, या एक होता है प्रयोजक कर्ता और एक होता है प्रयोज्य कर्ता। तो भगवान को जो कर्ता बताया गया है शास्त्रों में, ये भगवान प्रयोजक कर्ता हैं या प्रवर्तक कर्ता हैं, और जीव जो कर्ता बताया गया है ये जीव प्रवर्तित करता है या प्रयोज्य करता है। अब ये प्रवर्तक कर्ता और ये प्रयोजक कर्ता और प्रवर्तित कर्ता और प्रयोज्य कर्ता, ये क्या बलाय है आप लोग सोच रहे होंगे। हाँ, तो इसको भी समझ लीजिए, तो बस सब बात समझ में आ जाए। देखिए, इसको मैं कुछ उदाहरणों से आपको बता रही हूं ताकि एकदम क्लियर हो जाए आपको। बीज होते हैं, बीज धान का बीज है, गेहूं का बीज है, चने का बीज है, इमली का बीज है, आम का बीज है, तमाम बीज होते हैं सब। अब इन बीजों से क्या होता है? बीज से वृक्ष पैदा होते हैं, फल पैदा होते हैं, फूल पैदा होते हैं। लेकिन ध्यान दीजिए, ये सब बीज से पैदा होते हैं, ठीक है, पेड़ फल फूल वगैरह सब, लेकिन बीज से ही पैदा होते हैं ऐसा कहना गलत, क्योंकि बीज तो आपने बंद कर रखा है बोरे में, एक साल से दो साल से वो बीज बोरों में बंद है, लेकिन ना कोई पेड़ बना, ना कोई फूल बना, ना कोई फल बना, बीज का बीज ही रह गया वो दो साल से।
तो केवल बीज से ही पेड़ पैदा नहीं होता। अब जब हमने उस बीज को मिट्टी में बोया और ऊपर से पानी डाला, या ऐसे ही पड़ गया वो बाई चांस मिट्टी में और पानी बरसा ऊपर से। देखो जंगल में करोड़ों वृक्ष पैदा होते हैं, उनको क्या कोई उगाने जाता है, लगाने जाता है? नहीं, अपने आप उगते हैं। हाँ उगते हैं। कब उगते हैं ये? वर्षा ऋतु में उगते हैं। क्यों उगते हैं? वो बीज वहां पहले से पड़े हुए थे, जब पानी बरसा बरसात में तो बीज विकसित हो गए। यानी देखो बीज को अपेक्षा है पानी की, मेघ वृष्टि की। एक एक शब्द पर ध्यान दीजिएगा। बीज को पानी की अपेक्षा है, बिना पानी के बीज अंकुरित नहीं हो सकता। इसी बात को वेदव्यास ने वेदांत के एक सूत्र में बताया है, कृत प्रयत्नोपेक्षस्तु विहित प्रतिषिद्धा वैयर्थ्यादिभ्यः। यानी उस बीज को जैसे अपेक्षा है पानी की, इसी प्रकार जीव को भगवान की शक्ति की अपेक्षा है कर्म करने की। और समझ लीजिए डिटेल में, जैसे वो बीज जल की अपेक्षा रखता है, जब पानी बरसा तो पानी बरसने से वो बीज अंकुरित हुआ और फिर धीरे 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 बढ़ते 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 वो वृक्ष बन गया। अब ये तमाम प्रकार के वृक्ष आप देख रहे हैं, अलग अलग प्रकार के, अलग अलग ढंग के। एक आम का पेड़ है, एक बरगद का पेड़ है, एक बबूल का पेड़ है, एक अमरूद का पेड़ है, एक गुलाब का पेड़ है, शीशम का पेड़ है। ये अलग अलग प्रकार के पेड़ हैं। कोई छोटा पेड़ है, कोई बड़ा पेड़ है, कोई कांटेदार पेड़ है, कोई फूलदार पेड़ है, कोई खुशबूदार पेड़ है। चंदन का वृक्ष है, ये बबूल का वृक्ष है। एक पेड़ ऐसा है कि आदमी उसके पास जाने को तरस रहा है, और एक पेड़ ऐसा है कि उसके पास जाने में डरता है आदमी। पहाड़ों पर एक पेड़ होता है छोटा सा, उसको बिच्छू वृक्ष कहते हैं।
अगर वो लग जाए शरीर में तो बिच्छू के डंक मारने जैसा असर होता है और कम से कम 24 घंटे तक वो आपको परेशान करता है। एक बार महाराज जी के एक प्रचारक, उन्होंने श्री महाराज जी से कहा कि महाराज जी आप वहां खड़े हो जाइए उस झाड़ी में, इस तरह से हाथ ऊपर करके खड़े हो जाइए पकड़ करके, तो मैं आपका फोटो लेना चाहता हूं। प्रार्थना की महाराज जी से। महाराज जी जहां उन्होंने कहा, जिस प्रकार कहा वैसे अपना खड़े हो गए जाकर के, फोटो ले ली उन्होंने। उसके बाद महाराज जी चले गए। तो एक दूसरे साहब थे कोई, उन्होंने कहा उनसे हमारा भी फोटो ले लीजिए यहीं पर जहां महाराज जी का लिया है। तो उन्होंने कहा ठीक है। तो जहां जाकर के जैसे महाराज जी गए थे जिस रास्ते से, जहां खड़े हुए थे, जिस प्रकार खड़े हुए थे, वैसे ही उन्होंने भी किया फोटो के लिए। अब फोटो ले लिया गया, उसके बाद जब वहां से निकले तो बड़ी बुरी हालत उनकी। वो पूरा का पूरा बिच्छू वृक्ष का जंगल था, ये पता ही नहीं था। अब ये क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, बेचारे परेशान हो गए, चक्कर आने लगा उनको, हालत बहुत खराब हो गई। तो देखो ऐसे ऐसे वृक्ष भी होते हैं, अरे विष के वृक्ष भी होते हैं, धतूर वगैरह के, उनका फल खा लो तो मर जाओ। तो देखो ये अलग अलग प्रकार के जो वृक्ष हैं ये कैसे पैदा हुए हैं? मेघ वृष्टि से पैदा हुए हैं। लेकिन क्या मेघ ने सबके लिए अलग अलग पानी बरसाया था कि विष के वृक्ष के लिए अलग प्रकार की वर्षा करो और गुलाब के फूल के लिए, गुलाब का जो वो पेड़ है उसके लिए अलग प्रकार की वर्षा करो, आम के लिए अलग प्रकार की वर्षा करो, सब अलग अलग प्रकार के वृक्षों के लिए अलग अलग पानी बरसाओ, ऐसा किया था क्या मेघ ने? नहीं नहीं, मेघ तो समदर्शी है। मेघ ने सबके ऊपर समान वृष्टि की, एक सी वृष्टि की। तो फिर ये अलग अलग प्रकार के पेड़ क्यों पैदा हो गए? इनका कारण है, इनकी विभिन्नता का कारण है इनका अपना बीज। जैसा बीज था उस बीज के अनुरूप ही वृक्ष पैदा हुआ। मेघ की वृष्टि से तो खाली उस बीज ने विकास प्राप्त किया, लेकिन ये अलग अलग प्रकार के वृक्षों के लिए मेघ जिम्मेदार नहीं है।
इसके लिए जिम्मेदार है उनका अपना बीज। लेकिन वो बीज तब तक वृक्ष नहीं बन सकता जब तक उसको मेघ का जल न मिले। उसको अपेक्षा है मेघ वृष्टि की। तो देखिए, ये जो भगवान को कर्ता कहा गया है शास्त्रों में, ये मेघ वृष्टि के समान भगवान करता है। जैसे मेघ जल न बरसाएं तो फिर वो बीज वृक्ष नहीं बन सकता बिना पानी के। ऐसे ही अगर भगवान शक्ति न दे तो कोई भी जीव कुछ भी नहीं कर सकता। इसीलिए भगवान को कर्ता कहा जाता है। लेकिन जो अलग-अलग प्रकार के पेड़ पैदा हो रहे हैं, इनके लिए वो मेघ जिम्मेदार नहीं है। ठीक इसी प्रकार जो अलग-अलग प्रकार के हम वर्क करते हैं, अच्छे बुरे आदि, इनके लिए भगवान जिम्मेदार नहीं है। इनके लिए हम स्वयं जिम्मेदार हैं। मेन कर्ता जीव ही है। भगवान केवल मेघ वृष्टि के समान शक्ति देते हैं, इसीलिए उनको कर्ता कह दिया जाता है। लेकिन मेन कर्ता जीव है। मेन जो वृक्षों की विभिन्नता के हेतु हैं वो उनके अपने बीज हैं। अपनी इच्छा, अपने संस्कार, अपने ज्ञान आदि के अनुसार जीव वर्क करता है। इसीलिए अपने कर्म का फल जीव को ही भोगना पड़ता है, भगवान नहीं भोगते। अच्छा, और तरह से समझ लीजिए। देखिए, पावर हाउस आपको बिजली देता है, आप एप्लीकेशन देते हैं, पैसा जमा करते हैं, फिर पावर हाउस ने आपको बिजली दी। बिजली मिल गई? हाँ मिल गई जी। अब आप खाली बल्ब लगाइए घर में तो आप खाली प्रकाश लीजिए। आप पंखा भी लगा लीजिए तो आप हवा भी लीजिए। आप एसी लगा लीजिए, ठंडी हवा लीजिए। आप हीटर लगा लीजिए तो आप गर्म हवा लीजिए। बड़ी बड़ी मशीनें, <clears throat> बड़े बड़े प्लांट्स चल रहे हैं हमारी इंडिया में मशीनों से। भिलाई का, राउरकेला का, ये सब आप जानते ही हैं। यानी अनेक प्रकार के वर्क हो रहे हैं इस मशीन के उपयोग से। जो कुछ आपको करना है, ऊपर जाइए बिजली से जाइए, नीचे आइए बिजली से आइए, कुछ भी करना है, कोई चीज गर्म करनी है बिजली से करिए, ठंडी करनी है बिजली से करिए, मरना है बिजली से मर जाइए। <laughs> बस बिजली का तार पकड़ लो और घर बैठे बैठे मर जाओ। कोई जरूरत नहीं बाजार में जाकर के पॉइजन खरीद के आत्महत्या करने की, पैसा खर्च करके। हाँ, अब जो मर गया बिजली का तार पकड़ करके, उसके घर के लोग पावर हाउस पर मुकदमा दायर करते हैं, ये पावर हाउस अगर बिजली न देता तो हमारा बेटा न मरता। अरे तुम पावर हाउस को गाली दे रहे हो, पावर हाउस ने क्या ये कहा था कि तुम हमारे बिजली के नंगे तार को पकड़ लेना? अरे तुमने उसका दुरुपयोग किया, क्यों पकड़ा बिजली के नंगे तार को? उसका दंड तुमको मिला। पावर हाउस ने तो जो बिजली दी वो तुम्हारे सुख के लिए दी, आराम के लिए दी। ठंड से मरे जा रहे थे तुम, गर्मी से मरे जा रहे थे तुम, अब बिजली मिल गई तुमको तो कितना आराम हो गया। भले ही जीरो डिग्री टेम्परेचर है, लेकिन एक बनियान पहन करके आराम से सो रहा है वो व्यक्ति घर में हीटर चला करके, ठंड का कोई असर नहीं। इसी प्रकार गर्मी से झुलसे जा रहे हैं लोग, लेकिन 48 डिग्री भी टेम्परेचर हो तो भी कोई चिंता नहीं जी, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, हमारे यहाँ तो एसी चल रहे हैं, हमारा घर ठंडा है, आप अपना ठाठ से बैठे। देखो कितना आराम हो गया आपको बिजली से। तो ये बिजली जो दी पावर हाउस ने, ये तो आपके सुख के लिए दी, आपके आराम के लिए दी, इसीलिए नहीं दी कि आप इसका दुरुपयोग करके अपना सर्वनाश करें। लेकिन अगर आप इसका दुरुपयोग करते हैं तो इसके लिए आप स्वयं जिम्मेदार हैं, इसकी जिम्मेदारी पावर हाउस पर नहीं। देखो नदी बह रही है सर्वत्र, अब उस नदी के जल का लोग अलग-अलग प्रकार का प्रयोग करते हैं। कोई उसमें तमाम कपड़े धो करके धोबी अपनी रोजी रोटी कमाता है, कोई उसमें नहाता है, कोई अपना उसमें डूब के आत्महत्या कर लेता है, कोई दूसरे को डुबा के मार देता है, कोई अपना सिंचाई वगैरह करता है खेतों की। अलग-अलग प्रकार के जो है ये प्रयोग हो रहे हैं नदी के जल के। तो इसके लिए नदी जिम्मेदार नहीं, नदी का पानी तो एक सा बह रहा है सबके लिए। उसका जो विभिन्न प्रकार का हम प्रयोग कर रहे हैं, सदुपयोग या दुरुपयोग, इसके जिम्मेदार हम स्वयं हैं। ठीक इसी प्रकार भगवान हमें उसी नदी के समान, उसी पावर हाउस के समान, उसी मेघ के समान शक्ति प्रदान करता है कर्म करने की। लेकिन उस शक्ति का दुरुपयोग या सदुपयोग करने वाले हम स्वयं हैं। तो जैसा हम प्रयोग करते हैं वैसा ही हमको फल मिलता है। देखिए, इतने उदाहरण देकर मैंने आपको समझाया। अगर अभी भी आपको ना समझ में आया हो तो अब एकदम गंवारी अकल से समझ लीजिए।